गाउं की इस्थिती को जनता के सामने पहुचाने और सरकार तक पहुचा कर उनकी समस्याओं का हल कराने के करम में एबीपीज न्यूस की टीम बुलंद शहर जिले के दोफा गाउं पहुची ये एक ऐसा गाउं है जहां पर शम्शान घाट तक नहीं है यहां के लोग शम्शान घाट की मांग कर रहे हैं लेकिन अभी तक उन लोगों को शम्शान घाट नहीं मिल पाया है ग्राम प्रधान जैसिंग ने बताया कि उन्होंने अपने इस तर से इंटर लॉकिंग की सड़कों का निर्मान कराया खड़ंजे बनवाय इस्कूल में सीसी टाइल्स की सड़क बनवाई फर्च आधी की व्यवस्था की पंचएदध घर पर फर्च बनवाया और पचाश सोचाल है उनके गाओं को मिले थे उनका निर्माण भी उन्होंने कराया है उन्होंने कहा कि उनके गाउं को अभी 12 और प्रधान मंत्री आवाज चाहिए साथ ही 10 सौरूर्जा की लाइटों ती भी आवश्यक्ता है स्वाष्ट केंद्र पर उन्होंने कहा कि हमारे यहां पर स्वाष्ट से भाई पूरी तरह से ठप है इसलिए स्वाष्ट केंद्र भी बंड़ा आवश्यक्य है मेर नाम जै सिंग परधान ग्राम पंचात तोंका दानपूर विलोग विकास अच्छा कराये जैसे भी पैसा आया वैसी हाथ गयाद विशाक विकास हुआ है इस्कूल पंचात घर गली खरंजे नाली यह सब कराये हैं और मेरे गाओं में ज्यादतर समस्या जो पानी की है जो ग्राम पंचात की जमीन नहीं है कही पानी निकल ले में दिक्कत बन नहीं है गली दो साल होते नहीं है उतने वह पानी भर जाता दुबारा को गलियां खराब होती है कि पूरु की दाहनों निपेज जैसे पट्टे कटे होय उधी जमीन तो पट्टों में घर गई अब जमीन नहीं है, पानी निकास को पोखर नहीं है, कई समस्या है, अब कहीं भी निकालों तो कोई किसान अपने जमीन में कोई जाने देगा पानी तो इस पानी वाली समस्य सबसे बड़ी तो पानी की समस्या है, हमारे गाम में वैसे मान देट 10,000 दिया जा, पहले धाईजार था तो एक जार इस जी करके गए, बढ़ा के गए, पेंती सो में कोई गुजारा नहीं है, इतना तो कोई भी आता है, दिकारी चाद पानी में केम्प में केम्प लगते हैं, बार बार महीने, दो महीने में, उनमें खर्चा आता है, तो 10,000 किया जा,